हेलो व्यूवर्स, आप देख रहे हैं India News का डिजिटल प्लेटफॉर्म। मैं हूं आपके साथ पूजा सिंह। 10 मई को होगी वोटिंग, 13 मई को आएंगे रिजल्ट। हम बात कर रहे हैं कर्नाटक चुनाव की। कर्नाटक विधानसभा चुनाव मई में होने और उसको लेकर के ताबड़तोड़ जो है रैलियां की जा रही हैं, जनसभाएं की जा रही हैं, चाहे BJP हो और चाहे Congress हो। Congress की बात करें तो Congress ने BJP को चेता दिया है कि अब आप मुख्य विपक्षी पार्टी बनने को तैयार रहें। लेकिन BJP की बात करें, BJP ने भी कमर कसी हुई है और उसका लक्ष्य है कि किसी भी तरीके से पूर्ण बहुमत हासिल किया जाए, डेढ़ सौ सीटें जो है वो हासिल की जाए। कर्नाटक की बात करें तो कर्नाटक में पिछले 40 साल का एक मिथक बना हुआ है, वो ये है कि कोई भी राजनीतिक पार्टी जो है सरकार में रिपीट नहीं होती है और इसी मिथक को तोड़ने की कोशिश में अब BJP लगी हुई है। BJP की बात करें तो BJP फिर से कोशिश कर रही है कि सत्ता में आए। अगर हम बात करें पिछले इलेक्शंस की बात करें तो पिछले इलेक्शन में 2018 में जो हुआ था उसमें जो है पार्टी ने सीट तो हासिल की थी, जीत हासिल की थी, लेकिन अगर बात करें उस समय जो है सरकार बनाने में नाकाम भी रही थी। विधानसभा में पूर्ण बहुमत के लिए 150 सीटें चाहिए होती हैं। 2018 के रिपीटेशन को BJP रोकना चाहती है और जब उसने पहली बार एकमात्र पार्टी के रूप में चुनाव जीता था, लेकिन सरकार बनाने में असमर्थ रही थी। उस समय Congress और JDS ने जो है अलायंस किया था सत्ता बनाने के लिए, सत्ता में रहने के लिए, और जो है अब जो है BJP कोशिश करेगी कि उसे तोड़ा जाए, सत्ता कैसे हासिल की जाए, क्योंकि कहते हैं जिस तरीके से दिल्ली का रास्ता उत्तर प्रदेश से जाता है, वैसे ही जो है दक्षिण भारत की राजनीति का रास्ता भी जो है वो भी शुरू होता है कर्नाटक से। तो कर्नाटक में जो है अपनी एक बार फिर से धमक के साथ उतरने की पूरी कोशिश में है BJP और इसको लेकर के तमाम कोशिशें की जा रही हैं। देखना ये होगा कि BJP जो है इस बार इसमें कितनी कामयाब होती है। हालांकि अगर बात करें Congress और JDS की तो 124 और तिरानवे सीटों के लिए प्रत्याशियों की पहली लिस्ट जो है वो जारी कर दी गई है और कई धुरंधर जो है इसमें उतारे हैं। और इसके अलावा अगर आम आदमी पार्टी की बात करें तो वो भी अपने पैर जो है अब जमाने की कोशिश कर रही है। और इसके अलावा जो है और भी पार्टीज हैं, केआरपीपी, बीएसपी और एसडीपीआई, ये तमाम ऐसी पार्टी हैं। असदुद्दीन ओवैसी की पार्टी की बात करें तो वो भी इस इलेक्शन में उतरेगी। तो देखना होगा कि इन पार्टियों से कितना फर्क पड़ता है आने वाले विधानसभा चुनावों में, कितने वोट इन्हें मिलते हैं और क्या इनकी भूमिका रहती है सरकार बनाने में। आपकी क्या राय है इस वीडियो पर, इस खबर पर जरूर बताइएगा। इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। Thank you so much.